अश्कार फ्रेंड मैं डॉक्टर एनी राज अपने चैनल बाबा होमियोनिले में आप सभी का अधुचित अभिवादन करते हैं हम लोग जानेंगे एस्टियो पुरोशिस के ट्रीटमेंट से सम्मंधित मुख होमियोपैथिक मेडिसीन के विशय में अश्टियो पुरोशिष में कारगर जो होमियोपैथिक मेडिसीन है उसके विशय में आज हम लोग जानेंगे साथ ही बोन को मजबूत करने के लिए जो होमियोपैथिक मेडिसीन है उसके विशय में भी हम लोग जानेंगे अश्टियों प्रोशिष ग्रास्त विक्यों में हडियां उम्र के साथ साथ धीरे-धीरे नाजुक और कमजोर हो जाते हैं और इसी वज़ा से उसके टुटने का जो जोखिम होता है वह बढ़ जाती है हालाकि हडियों का घंत्व का कम होना उम्र बढ़ने का समान हिसा होता है क्योंकि जब उम्र बढ़ेगी तो हडियों में जो इसकी घंत्व होती है वह कम होगी है जब उम्र के साथ हड़ियों में घंट्व कम होने का जो प्रोसेस है वो एक सम्मन है लेकिन जब यहीं काद तेजी से होने लगती है तो अश्टियोप्रोसिश की समस्या उत्पन हो जाती है महिलाओं में खासकर अश्टियोप्रोसिश का खत्रा अधिक रहता है वो भी रजन्यवीर्ति के सुरवातिक पुछ वर्सों में या जो अशंकार हती है वो बढ़ जाती है इस स्थिति में जरूरी नहीं है कि लक्षन दिखाई पर हाला कि अश्टियोप्रोसिश से प्रीत लो स्थिल हो जाते हैं हो सकता है इस समस्या से फिर्ट लोगों में लिए कूबर विख्सित हो जाए कि ऐसे लोगों में सारीर का सही मुज्राव बनाय रखने की जो च्शंता होती है शक्ति होती है वो दो कम हो जाती इस आज裡 जानते हैंignant ले-पियो में में कारगाइब होम्योपयूकों Weisit की जो पहली में है वाए कलगेर्यीजा हो भी कलकरिया फोस मेडशीन अस्टियो कोरोसिस के लिए बहुत ही कारगार सरीर में कल्सियम की कमी हो जा रही है इसकी पूर्ति कलकरिया फोस कर देती होमियोपैस की कल्सियम की दवा कलकरिया फोस को बानी जाती है फ्रेंस कलकरिया फोस उन बच्चों के लिए फैदेमंद है जो चिर्चीरे कमजूर पाचन तंत्र और हाथ पैट ठंडे होने जैसी समस्या से पिरिच्राते या क्रोनिक वास्टिंग डिजिज नौन यूनियन टाइप ट्रेक्टर और हडियों के रोगों का इलाज करने में एक यहात पैर इसम में कठोड़ता हाथ पैर की हडियों में दर्द नितंबो और पीठ में दर्द ठंड या नौम मौशं में या लक्षन बत्तर हो जाते हैं और रोगी की सीधी चर्णे पर ठकावट मर्शूर नीच रहे लखन सुस्क और गर्म जलवाव में बेहतर हो जात तो कलकरिया फॉस इन लक्षणों के अधार पर बहुत ही बहतरीन मेड्सिन फ्रेंस इसके दूसरी मेड्सिन कलकरिया आयोट अध्य मैं प्सीति गुरूशिष्ट की जो दूसरी मेड्सीन है वह कलकरिया आयोड या जो मेडसीन है या आधिक वजन वाले बच्चों के लिए सबसे उप्यूपत हैं जिन बच्चों में अक्सार सर्दी की समस्या रहती है पैरों में कर्ण्जोरी घुटनों में दर्द विसेस का रात के समय और उंगलियों और हाथों में शुनपन की सिखाए अगर यह शिम्टम्स है तो कलकेरिया आयोड बहुत ही अच्छी मेडसीन है आये जानते हैं इसकी तीसरी मेडसीन के विशाय में वह है शिम्फाइटम यह दावा आम तोर पर जोरू प्रकाज करते हैं उपरी जबरे की हड़ी में शुजन जलन और लालीबा पेरी उस्टूम में चुभन वाला दर्द गहरे घाव जो हड़ीयों को भेजते हैं गयर उनियन फ्रेक्चर फ्रेक्चर वाली जगह पर आती समय दर्द सिलता अगर यह सिम्टम पाई जा रही है तो सिम्फाइटम मेडसीन बहुत ही कारगर है आए जानते हैं अश्टियो प्रेशिस की अगली मेडसीन की बारे में हुआ है रूटा जी रूटा ग्रेवियोलेंस इसकी पूरी नाम है हम लोगों रूटा के नाम से भी इसे जानते हैं यह मेडसीन उन लोगों में आच्छा कार्ज करती है जो ठके हुए कमजोर और उदास मसूफ करते है यह हडियो काठिलेज पेरी उस्टेयम पर असर करता है इसलिए अश्टियो प्रोसीस के लिए इसे विसेश रूप से कार उच्छ हाथ पैर टकने और कलाई में अकरंसी मसूफ होती है पैर में खिचाओ के साथ-साथ जांगों में दर्द पैर के निजले हिसे में मौजू जो टेंडन होती है उसमें दर्द प्राइकिका के कारण होने वाले दर्द विसेश का राज के समय लेटते वाक अत्याधिक लुग बेचैनी इसके लक्षन ठंड और परसाथ के मौसम में बढ़ जाते हैं बहुत ही खराब हो जाते हैं तो हम अश्टियो प्रोशिष में रूटा का प्रयोग कर सकते हैं इन लक्षनों को देखका रूटा बहुत ही कारगर मेटसीन इसकी जो अगली मेटसीन है वह है फ्रेंड साइलेसिया उन लोगों को दिया जाता है जो ठोने के मौसों के परती अत्याधिक समयदन सील होते हैं और बहुत गर्म कपरे उनको पहनने की जरूट परती है या दावा हड़ियों को प्रभावित करने वाले बीमारियों जैसे नेफ्रोसिस के लिए विसेस ही कार अगर होती है गुद्रों के जो दर्ध होते हैं ऐसा लगता है जैसमें उसमें ताकठ ही नहीं होचल नहीं सकता है तलों में थं पैर की ओलियों में अगर ए सारे सिंटम सी में रहे हैं तो अश्ट्यों पॉसिस्ट के जो मैडशीन है वर सैद्धिया में कालकरिया कार भी यह बहुत ही अचना मेडशीन कार व committees Workshop में अच्छा कार करक दी है जी इने ठन्ड के माँसर में भी पसीना जाती हैं, बाहों और पेरों में कमझोरी रुमेटाइट पेंड विसेस कर बरसात के मौशम में, जोरों में शुजन असन्थुलित पोशन मांस्पेश्यों का फटना मौझ इसके लक्षन थंध या बरसात के मौशम में सारेरी क्या मांशिक थकान के बाद खरे होने के दवरान और पुर्णीमा के दावां तोरान बढ़ जाते हैं अगर इन लक्षर मिल रही है तो अश्ट्यो पुराशिस की कलकरिया कार्व बहुत ही अच्छी मेडसीन हैं हम इन लक्षरों को दे कर कलकरिया कार्व का इस रोग में प्रयोग कर शक्ते हैं मैंने जो भी मेडसीन का बर्णन की आप लोगों की जनकारी के लिए थी जब भी आप अगर ट्रिटमेंट लेना चाते हैं तो उन्हें जी की डॉक्टर से शपर कर ले उनसे सला ले उसके बाद ही मेडसीन का प्रयोग करें थैंक यू धनवार